नमस्कार, स्वागत करती हूं आप सभी का भारत 24 पर। मैं हूं आपके साथ पूर्णिमा मिश्रा और वक्त है Dahaad का। समान नागरिक संहिता यानी कि Uniform Civil Code, एक ऐसा कानून जो सभी को समानता का अधिकार देता है। BJP के एजेंडे में UCC हमेशा से शामिल रहा और ऐसे में राम मंदिर, धारा 370, तीन तलाक, नारी वंदन अधिनियम जैसे फैसलों के बाद कयास ये लगाए जा रहे हैं कि केंद्र सरकार इस बिल को लाने की तैयारी में है। UCC समर्थकों का तर्क यह है कि इस कानून के जरिए सभी को बराबरी का अधिकार मिलेगा, साथ ही महिलाओं के अधिकारों में इजाफा होगा। लेकिन दूसरी तरफ UCC का विरोध भी होने लगा है। इसको लेकर तर्क क्या है कि Uniform Civil Code का विचार ही संविधान विरोधी है और इसे धर्म से जोड़कर कई तरीके के दावे किए जा रहे हैं, जो कि सभी धर्मों के लोगों को एक जैसा अधिकार देता है। उत्तराखंड विधानसभा में आज UCC विधेयक को पेश कर दिया गया। इस दौरान विधायकों ने सदन में जय श्री राम और वंदे मातरम के नारे लगाए, तो दूसरी तरफ विपक्षी दल के विधायकों ने हो हल्ला जारी रखा और उनका यह भी कहना है कि उन्हें ड्राफ्ट पढ़ने का समय नहीं दिया गया। कल ही pm modi ने 2024 चुनाव में 400 पार का नारा दिया था और ऐसे में कहा यह जा रहा है कि UCC के जरिए BJP के 370 सीट और एनडीए के 400 सीटों का टारगेट पूरा हो जाएगा। इससे पहले समानता वाले विधेयक को आखिर धर्म से क्यों जोड़ा जा रहा है, यह समझने की कोशिश करेंगे, लेकिन कुछ प्रतिक्रियाएं Uniform Civil Code को लेकर पहले वो सुन लेते हैं।
अब आप देखिए कि अगर आपको चर्चा करनी है, आपको इस पे कोई सुझाव देना है, आपको कुछ जोड़ना है, तो सदन के पास आपका अधिकार है, सदन में आप उस अधिकार का प्रयोग करके दीजिए। लेकिन आप बजाय इसके कोई ना कोई इस प्रकार का वातावरण बना के केवल विरोध करना, ये कांग्रेस के एजेंडे में रहता है। केवल यही नहीं, धारा 370, राम मंदिर या UCC हो या अन्य इस प्रकार का कोई जो देश के बहुसंख्यक भावना के अनुरूप कोई काम हो, हमेशा उस विरोध को लेकर कांग्रेस मुखर रहती है। तो आज भी मुखर रहना है, स्वाभाविक है, कांग्रेस का चरित्र है। तो इसलिए इसमें कांग्रेस को कोई कहने की बात नहीं है, उन्हें आज भी विरोध करना है, कल भी विरोध करना है।
आज बहुत ऐतिहासिक दिन है। बद्री केदार की भूमि से जहां भगवान सबको एक नज़र से देखते हैं, वहां महिला सशक्तिकरण के लिए यह हमारा प्रयास है। मैं धामी जी को बहुत बधाई देता हूं। महिलाओं को मजबूत करने के लिए, शक्ति, सशक्तिकरण के लिए ये बिल लाए हैं और मैं ये समझता हूं कि आज ऐतिहासिक दिन है हमारे लिए।
मेरी शिकायत, क्योंकि धामी जी की उत्सुकता समझ में आती है, क्योंकि उन्होंने बहुत चतुराई से अपना भाजपा के अंदर स्थान बनाने के लिए इस UCC का उपयोग किया है। मगर केंद्र से मेरी शिकायत ये है कि उन्होंने उत्तराखंड जैसे छोटे राज्य को, सीमांत राज्य को, जो संवेदनशील राज्य है कई दृष्टिकोणों से, आपने उसको टोकनिज्म के लिए इस्तेमाल किया। आपने प्रतीकात्मकता के लिए हमारे राज्य को इस्तेमाल किया। आ, आपको लाना था Uniform Civil Code, अब सेंट्रल गवर्नमेंट लेकर के आती जो सारे देश के ऊपर लागू होता। हमारे यहाँ जो कानून बनेगा भी तो वो हमारी सीमाओं के लिए होगा, कहीं दूसरे के लिए तो नहीं होगा।
देखिए, UCC का जो बिल धामी गवर्नमेंट ने पेश किया है, मैं समझता हूँ कि पूरे हिंदुस्तान में लॉ कमीशन ने सर्कुलर जारी किया था कि कॉमन सिविल कोड के सिलसिले में राय ली थी। मुझे लग, लगता है कि उनको इस बात का इंतज़ार करना चाहिए था कि लॉ कमीशन क्या ड्राफ्ट देता है। एक बात। दूसरी बात यह है कि आप ये देखिए कि 570 पेज की रिपोर्ट बनाई गई है, उस रिपोर्ट में क्या है, ड्राफ्ट क्या है, किस तरीके की बातें उसमें लेके आई हैं, उन तमाम चीज़ों को एग्जामिन किया जाएगा। और जहाँ तक बात है कि शादी ब्याह के सिस्टम की, विरासत की बात की, लड़कों को गोद लेने की बात है, तो देखिए हम तो मुसलमान हैं और हमारा ईमान इस बात पे है कि कुरान और हदीस जिस चीज़ की गाइडलाइन करती है हम उसके मुताबिक अमल करते हैं। जहाँ तक मामला ये रहा कि UCC पे क्या होगा, अब देखते हैं कि उसमें निकल के क्या चीज़ें आती है, फिर इस पे बात होगी। लेकिन लॉ कमीशन के ड्राफ्ट का आज भी हिंदुस्तान की आवाम उसका इंतज़ार कर रही है, देखती है इसको।
और आइए Dahaad में इसी के साथ अब आगे बढ़ेंगे। वो सवाल जिनके इर्द गिर्द ये चर्चा घूमती हुई नजर आएगी उनका जिक्र पहले कर देती हूं। समानता वाले विधेयक को धर्म से जोड़कर आखिर क्यों देखा जा रहा है? महिलाओं को अधिकार देने वाले कानून का विरोध क्यों हो रहा है? कुप्रथाओं को खत्म करने वाले कानून का विरोध क्यों? और क्या UCC के जरिए 2024 साधने की कोशिश की जा रही है? UCC के जरिए जनता को क्या मैसेज देने की कोशिश है? इसी को आज समझने की कोशिश करेंगे। BJP के प्रवक्ता चारू प्रज्ञा इस वक्त हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। संजय मिश्रा जी राजनीतिक विश्लेषक हैं, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। बृजभान सिंह पॉलिटिकल एनालिस्ट के तौर पर इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। हाजी नाजिम खान मुस्लिम स्कॉलर हैं। नेहा रस्तोगी अधिवक्ता इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं और संजीव कौशिक जी राजनीतिक विश्लेषक इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में जुड़े हुए हैं। और सबसे पहले चारू प्रज्ञा आप ही के पास आते हुए, क्योंकि आज जिस तरीके से ड्राफ्ट तैयार हो चुका था और आज विधेयक सदन में रख दिया गया, लेकिन उसके बावजूद आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला लगातार जारी है। बार बार धामी सरकार इस बात का जिक्र करती है कि हम एक समानता वाला कानून लेके आ रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद आरोप इस बात का यह कि आप सीधे सीधे आठ फीसदी को उस राज्य में टारगेट कर रहे हैं।
एक तरफ जब हम समानता की बात करते हैं तो हम किसी को टारगेट कैसे कर सकते हैं? देखिए, कुछ इतिहास में चलते हैं। भारतीय जनता पार्टी तीन स्तंभों पे खड़ी हुई थी। हमारे तीन ऑब्जेक्टिव्स थे जिनको पहले दिन से लेकर आज तक हम अपने हर मैनिफेस्टो में लिखते आए हैं। हाँ, ये बात जरूर है कि उनको कभी-कभी पूरा करने में हमको समय लग गया, पहला था धारा 370 को हटाना, दूसरा था राम मंदिर को बनाने के लिए जो मूवमेंट चल रहा है, जो प्रयास लगेंगे वो हम करेंगे राम मंदिर को बनवाना, और तीसरा था हमेशा से ही Uniform Civil Code को इस देश में लेकर आना। तो ये कोई नई बात नहीं है, ये कोई नई चर्चा नहीं है।
हम्म।
आज वो समय आ गया है समाज के विभिन्न भागों से बात करके, बहुत सारे स्टेक होल्डर्स से डिस्कशंस करके, बहुत सारी कमिटीज को बनाने के बाद जब हमें ऐसा लगता है कि ये अब सही समय है। हम समानता की बात करते हैं, हम यहाँ पे किसी धर्म की बात नहीं करते। हम ये कहते हैं अगर एक बच्ची का जन्म एक परिवार में है तो उसको स्कूल जाने का भी हक है, 21 साल तक उसकी शादी भी नहीं होगी, उसकी सेहत भी अच्छी रहेगी, वो अपने जीवन को कुछ बना पाएगी। लेकिन अगर उसी बच्ची का जन्म किसी और घर में होता है और वहां पे कोई और रिलीजन फॉलो की जाती है तो उसकी 12 साल की उम्र में भी करी गई शादी को हमारा हाई कोर्ट तक लीगल मानने चल देता है, and that is a problem.
हम्म।
इस इशू को दूर करने के Uniform Civil Code को लाना बहुत जरूरी है।
हम्म।
अच्छा, Uniform Civil Code के बारे में जो भ्रम फैलाया जा रहा है विपक्षियों के द्वारा, वो सारा का सारा झूठ है, क्योंकि अगर आप इसके बारे में पढ़ेंगे, सरकार के ओपिनियन को समझेंगे, तो आप ये जानेंगे एक बहुत प्रोग्रेसिव बिल है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस दुनिया में ऐसा कोई सेक्युलर देश नहीं है जहां पर हर नागरिक के लिए एक ही कानून ना हो। भाई एक ही देश में रहने वाले नागरिकों के लिए अलग-अलग कानून हो ही नहीं सकते।
चारू, किसी भी किसी भी विरोधाभास को खत्म करने का एकमात्र तरीका होता है और वो वो होता है संवाद। जब आप इतनी बड़ी पहल कर रहे हैं, एक तरफ ये आरोप कांग्रेस लगा रही है कि भाई राज्यवार क्यों, केंद्र इसको लेकर आगे आए, एक common draft uniform civil code पूरे देश के लिए एक कानून, राज्य में क्या परिस्थितियों के परिस्थितियों को देखते हुए इसको बदलना ठीक नजर आता है, और दूसरा उनके साथ क्या कोई संवाद नहीं करना, ये किस तरीके के विरोधाभास को और ज्यादा बढ़ाता है।
बिल्कुल। हम्म।
संवाद करिए, समाधान निकालिए और उसके बाद मिलकर एक ऐतिहासिक पहल की तरफ आगे बढ़िए।
बिल्कुल, और आपकी बात बिल्कुल ठीक है। तो देखिए, सच्चाई ये है कि ये संवाद बहुत लंबे समय से चलता आ रहा है। 80,000 से ज्यादा लोगों का सहयोग लेने के बाद कमिटीज अपनी रिपोर्ट्स देखती हैं, उनके सारे सुझाव को लेने के बाद कमिटीज आगे बढ़ती हैं और अपने सुझाव सरकार को देती है। तो जिनका ये कहना है कि एक कंसेंसस नहीं बिठाया जा रहा या स्टेक होल्डर्स से बातचीत नहीं करी जा रही, ये भी गलत ही कहना है।
हम्म।
जितने बिंदुओं पर Uniform Civil Code बात करने जा रहा है, आने वाले समय में हमारे सामने वो सारी बातें आएंगी, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और वो बिल्कुल बेसिक चीजें हैं जो इस देश के हर एक नागरिक को गारंटीड होने चाहिए।
जी। हम्म।
जब हमारा देश आजाद हुआ था उसी समय हम Uniform Civil Code को लागू करना चाहते थे, लेकिन तब वो नहीं हो पाया। हमारे संविधान में भी directive principles of state policy में उसको इसलिए ही इंक्लूड किया गया था कि आने वाले समय में कभी ना कभी जरूरी है कि Uniform Civil Code लाया जाए, आप आधा अधूरा कानून नहीं फॉलो कर सकते।
हम्म।
देखिए, अभी भी कोई कोई आप ही के शो पर जिसका आप पहले बाइट ले रहे थे, वो शरिया लॉ की बात कर रहे थे। अब शरिया लॉ आधा फॉलो नहीं कर सकते, आपको शरिया लॉ फॉलो करना है तो जैसे इस्लामिक नेशंस में हंड्रेड परसेंट होता है ना कि चोरी की सजा भी हाथ काट के मिलती है, तो आप या तो उतने हिसाब से शरिया लॉ फॉलो करने के लिए तैयार रहिए या ये मान के चलिए।
लेकिन अधिकार तो पहले संविधान ने दिया ना चारू, यही यही तो बार बार दलील दी जा रही है कि अधिकार अपने धर्म के हिसाब से चलने का संविधान ने दिया, संविधान का वो पालन करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन संजीव कौशिक जी आपके पास आते हुए, और सबसे पहले मैं जी
नहीं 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 पूर्णिमा जी, आपने एक बहुत महत्वपूर्ण बात बोली है, मुझे 10 सेकंड और दीजिए और फिर संजीव जी के लिए मैं बिल्कुल इंतजार करूंगी वो क्या बोलना चाहते हैं।
जी
देखिए, संविधान ने हम सबको बहुत सारे हक दिए हैं, लेकिन किसी एक का हक दूसरे का हक मारे ये हमारा संविधान नहीं कहता।
हम्म।
ये हमारा संविधान कभी नहीं कहता कि एक लड़की की शादी के बाद उसका पति 3 और शादी कर पाए और वो उसके बारे में आवाज तक ना उठा पाए। Now that is something that uniform civil code has to fix.
hmm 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 Haji Nazim के पास आते हैं और उसके बाद संजीव जी आपके पास में आऊंगे।
That is equality in the truest sense.
हाजी नाजिम, कोई विरोधाभास, अब कोई दिक्कत, कोई समस्या, अब तो ड्राफ्ट और उसमें क्या-क्या शामिल है वो आपने देख लिया होगा, क्योंकि विधेयक पेश हो चुका है और उसको माना यह जा रहा है कि कल तक शायद वो पास भी हो जाएगा उत्तराखंड में। आपको लगता है कि इसमें कोई समस्या, अब तो क्लैरिटी होगी आपको UCC में क्या है?
हाँ पूर्णिमा जी, देखिए जिस तरीके से अभी मैं पूरी बातें सुन रहा था, आपका भी सवाल का जवाब दूंगा, लेकिन आपके जवाब से पहले मैं सबसे पहले जो भाजपा की एक प्रवक्ता बैठी हुई है, मैं उनसे एक बात पूछना चाहता हूँ कि अभी इन्होंने कहा था कि तीन शादियां करने वाले इंसान के बारे में इन्होंने कहा, तो मैं इनसे पूछना चाहता हूँ कि वो भारत का ऐसा कौन सा नागरिक है जो तीन या चार शादियां करता है? ये इस तरीके का एक भ्रम पूरे भारत के अंदर फैला रहे हैं, क्योंकि मैं बार बार इसी बात को कहता हूं कि ये कम्युनिटी को, एक कम्युनिटी को टारगेट कर रहे हैं, जो UCC के नाम पे बार बार ये कह रहे हैं कि हम बहन बेटियों की समानता देंगे। अरे ये बताइए, जब आप खुद ही चैनल पर बैठकर ऐसा भ्रम पैदा कर रहे कि अब तीन शादियां नहीं होंगी, एक ही शादी होगी, तो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ ऑन the record Bharat के अंदर कौन ऐसा मुस्लिम शख्स है जिसकी चार शादियां हैं या चा, उसके चार चालीस बच्चे हैं?
हम्म हम्म हम्म
लेकिन आप लोगों ने तो सिर्फ और सिर्फ एक एजेंडा तैयार कर रखा है कि मुस्लिम कम्युनिटी को हमेशा टारगेट करना, जबकि आर्टिकल सुन लीजिए, नहीं सुन लीजिए, सुन लीजिए पूर्णिमा जी, पूर्णिमा।
हम्म अच्छा, हाजी हाजी नाजिम, हाजी नाजिम, आपको कुछ सेकंड्स के लिए, बस कुछ सेकंड्स, और उसके बाद वापस आपके पास आऊंगी कुछ सेकंड्स के लिए। और क्योंकि उन्होंने बड़ा सवाल उठाया है, नेहा जी आप मुझे ये बताइए, क्योंकि बड़े केसेस आते होंगे, और उन्होंने ये कहा कि ऐसा कौन सा मुस्लिम शख्स है जो तीन या चार शादियां कर लेता है। बस मुझे केसेस के रेफरेंस से बता दीजिएगा कि ऐसे केसेस कोर्ट में आते हैं जिसमें आते हैं, मतलब ये होता है।
हाँ जी बिल्कुल ऐसे, हाँ बिल्कुल, हाँ जी बिल्कुल होता है और ऐसे केसेस बहुत बार आते हैं।
हम्म
अभी पिछले दिनों ही 2017 में ये आपका बेगम वाला, हाँ जी मैं, हाँ जी, हाँ जी बिल्कुल आते हैं।
और आप भारत देश की ही बात कर रही हैं, हाजी नाजिम को क्लियर करते चलिए। हाँ।
और ये कोई धर्म जाति की बात नहीं हो रही है, ऐसा प्रैक्टिस हुआ है, ऐसे दसों केस सुप्रीम कोर्ट में आज भी के डेट में भी है, जहां पर उनको जितनी भी मुस्लिम महिलाएं हैं उनको मेंटेनेंस नहीं मिला है, जहां पर एडॉप्शन के लिए उनको दिक्कत होती है।
हम्म हम्म
और सिर्फ शादी की बात नहीं रही, एडॉप्शन, मेंटेनेंस, प्रॉपर्टी में राइट, हम हिंदुओं को तो सारा ये सब मिल गया है, हम उसके, हमें हंड्रेड परसेंट राइट है, हम उसकी फाइट नहीं करें।
हम्म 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 मतलब मुस्लिम महिलाएं भी चाहती है कि उनको गोद लेने का अधिकार मिले, मुस्लिम महिलाएं भी चाहती है कि उनको बराबरी का अधिकार मिले, जमीन जायदाद पर हक मिले, ये वो सब चाहती है।
हाँ जी, हाँ बिल्कुल होना चाहिए। हाँ जी, हाँ हाँ जी बिल्कुल। और दूसरी बात है, ये UCC कोई रॉकेट साइंस नहीं, यहाँ पर कहा जा रहा है कि एक देश में एक लॉ होना चाहिए।
ठीक।
अगर एक महिला किसी और जात की एक महिला अगर इक्वली ट्रीट की जा रही है एक मेल जेंडर के अकॉर्डिंगली, तो मुस्लिम महिलाओं को भी वो हक है।
हम्म
ये चीज़ से आप डिप्राइव है। हमारे हिंदू में भी पहले हुआ करता था, सती प्रथा हो गया, फिर जाकर और भी चीज़ें होती है जो वैनिश हो चुकी है, बट ये जो, हाँ
हम्म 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 कुप्रथाओं को खत्म करके हम एक प्रोग्रेसिव समाज की तरफ बढ़ रहे हैं, ना कि रिग्रेसिव हम पीछे की तरफ जाते हुए नजर आ रहे हैं, और वो बदलाव जरूरी भी है।
एग्जैक्टली।
आ, आती हूं आपके पास, संजीव कौशिक जी आपके पास आते हुए, ये मुझे जरा समझाइए कि एक भय और इसके साथ ही भ्रांतियां, ये दो चीज जो फैलाई जा रही है, इसको कैसे दूर किया जाएगा? ये कहते हैं उत्तराखंड के रेफरेंस में कि आठ फीसद को टारगेट किया जा रहा है, ये कहा जा रहा है कि उत्तराखंड में इसके बाद अशांति आ जाएगी, मणिपुर जैसे हालात हो जाएंगे। ये भ्रम फैलाने की कोशिश या बयानों के जरिए विपक्ष स्टैब्लिश क्यों करना चाहता है, जब एक बड़ी पहल वहां की धामी सरकार कर रही है, and in reference to BJP also, जो केंद्र में इसको लाने की तैयारी कर रही है।
पूर्णिमा, दो बातें हैं। पहली बात तो ये कि यदि स्त्रियों के हक की बात की जाए तो निश्चित तौर पे शादी हो, तलाक हो, अधिकार की बात हो, बच्चा एडप्शन की बात हो या फिर संबंध विच्छेद की बात हो, इस नज़रिए से यदि आप देखती हैं तो निश्चित तौर पे समाज में जो हमारी नारी वर्ग है उसको मजबूती मिलेगा इसे और मिलना ही चाहिए।
हम्म
वो हकदार है और अभी तक यदि वंचित है तो मुझे लगता है कि ये गलत बात है, इस पर विचार होना चाहिए।
हम्म
लेकिन इसके अलावा भी कुछ बातें हैं जिस पर चर्चा करने की ज़रूरत है।
हम्म
इक्कीसवें विधि आयोग से जब इसके बारे में बातचीत की गई, 2018 की बात है, उन्होंने एक सिरे से UCC को खारिज कर दिया। उन्होंने कहा कि UCC लाने से बेहतर है कि वो जो पर्सनल लॉ है उसमें तब्दीलियाँ लाई जाए और उसमें बदलाव लाया जाए, नियम कानून जो कमज़ोर है उसको बेहतर किया जाए महिलाओं के लिए।
हम्म हम्म हम्म
एक बात ये, और दूसरी बात कि भारत जैसे विविधता वाले देश पे हम पूर्वोत्तर की बात कर लें या आदिवासियों की बात कर लें, उन परंपराओं की बात कर लें, ईसाई की बात कर लें, तो जब आप उसको गौर से देखेंगे तो उनको ऐसा लगता है कि इस कानून से हमारे उस जो रीति रिवाज हैं जो हम सदियों से देखते चले आए हैं उसमें हस्तक्षेप करने की एक कोशिश की गई है।
हम्म हम्म
अभी आपने देखा कि भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता ने भी ये बात बड़े डंके की चोट पे कही कि हिंदुओं, ऐसा लगता है कि हिंदू, हमारे हिंदुत्व का एक बड़ा वर्ग या एक एजेंडा जहां पे ये लागू करने की बात है और जिस पटल पे रखा गया वहां जय श्री राम के नारे लगे।
हम्म
आप
आप मुझे बताइए कि इसका मैसेज क्या देना चाहते हैं वो?
हम्म हम्म
यदि समान अधिकार की बात है, मैं तहे दिल से मैं स्वागत करता हूं, पूरे हिंदुस्तान में लागू करना चाहिए इसको।
हम्म
केंद्र सरकार को ये कानून का कानून केंद्र नहीं, वही मैं उसी पे कान
राम राज्य में बराबरी का अधिकार होता है कौशिक, राम राज्य में बराबरी का अधिकार होता है, और जय श्री राम के नारे या वंदे मातरम के नारे
आप
ये
किसी कट्टरपंथी सोच को रिफ्लेक्ट नहीं करते,
हिंदुस्तान की
आप पूर्णिमा जी, मैं
किसी
जनता
इसमें पूर्णिमा जी,
कट्टरपंथी सोच को वो रिफ्लेक्ट
हिंदुस्तान
इसमें एक बात मैं ऐड
नहीं करता है।
की जनता
करना चाहूंगी,
हाँ,
हिंदुस्तान की जनता इतनी मूर्ख नहीं है कि वो ये बात नहीं समझ पाए
ये नहीं नहीं एक बात इसमें ऐड करना चाहूंगी, ये
नहीं
कि इस कानून के तहत
पॉलिटिकल किसी पॉलिटिकल एजेंडा या
गलत मतलब तो ना समझे,
नहीं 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 नहीं
पॉलिटिकल इशू नहीं है।
गलत मतलब तो ना समझे कम
नहीं नहीं नहीं।
एक ये सिविल राइट और ह्यूमन राइट की बात हो रही है।
से कम। हाँ नेहा,
ये UCC ऑलरेडी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में पहले से थे, आर्टिकल 44 पार्ट 4 में आप देखिएगा तो वहां पर ये ऑलरेडी UCC मौजूद है, जिसको हमें सिर्फ इम्प्लीकेशन करना है, हमें इम्प्लाइड करना है हमारे समाज
हम्म, आ रही हूँ बृजभान जी। हम्म और और
तो केंद्र सरकार
में।
सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ी बात कौशिक जी, एक सेकंड कौशिक जी, सबसे बड़ी बात ये कि इस बात को लेकर कांग्रेस बार बार ये कह रही है कि नेहरू जी इसके हिमायती थे, हमने इसकी पहल एक लंबे वक्त पहले कर दी थी।
कर दे ना, केंद्र कर दे पूरे हिंदुस्तान के ही अलग अलग राज्यों के। नहीं नहीं पूर्णिमा, पूर्णिमा मेरी ऑब्जेक्शन क्या है? पूर्णिमा ऑब्जेक्शन क्या है? ऑब्जेक्शन पूर्णिमा ऑब्जेक्शन क्या है?
और ऑब्जेक्शन ये है, हाँ ऑब्जेक्शन ये है कि केंद्र लेकर आए,
ऑब्जेक्शन ये है कि किसी एक राज्य के लिए यदि ऐसा किया जाता है और नारे लगाए जाते हैं और पुनः
ये किसी एक,
केंद्र लेकर आए,
उसी के बाद
एक राज की
ऑब्जेक्शन ये है, ये
उसी के तरह
बात नहीं,
क्लियर है।
दूसरे राज्य में जाते तो केंद्र लाए ना,
अभी आपके सामने ही ब्रेकिंग न्यूज में आया कि राजस्थान ने भी इसमें ऑलरेडी पहल कर लिया है, तो एक, एक राज से धीरे धीरे पूरा।
केंद्र लाए ना, फिर फिर राजस्थान, फिर
नहीं तो केंद्र ने मना थोड़ी किया है सर, अभी कौशिक जी मना थोड़ी किया है। बृजभान जी फिर मैं आती हूँ आपके पास। बृजभान जी आपको लाते हुए, क्योंकि देखिए उत्तराखंड को मॉडल के रूप में पेश किया जा रहा है Uniform Civil Code को लेकर, विरोधाभास कितने हैं ये आप सब जानते हैं। दूसरी तरफ समान अधिकार की बात हो रही है, लेकिन मैं इसको राजनीतिक पहलू से समझना चाहती हूँ। BJP का ये कितना बड़ा दाव आने वाले चुनावों से पहले, और क्या ये BJP की रणनीति का हिस्सा है 2024 के चुनाव से ठीक पहले? बृजभान जी सवाल आपसे मेरा।
शायद फ्रीज है नहीं है।
समान नागरिक संहिता में जो समानता है उसको ये बोलते हैं ये धर्मता है, और जो विशेषाधिकार है किसी एक वर्ग को उसको ये धर्मनिरपेक्षता बोलते हैं।
हम्म। हम्म।
अभी एक स्पीकर बोल रहे थे कि हमारा डाइवर्सिटी वाला देश है, वो तो है, मल्टीकल्चर भी है। यहाँ पे मुस्लिम जो कम्युनिटी है, ऐसा दुनिया में कोई देश नहीं है जहाँ पे इतनी मुस्लिम, जो यहाँ सिया भी रहता हो, सुन्नी भी रहता हो, पसमंदा भी रहते हो, ठीक है,
Yeah, tell me about it.
वो यहाँ रहते हैं।
हम्म।
हमारे से मल्टीकल्चर पे ये डाउन नहीं है, लेकिन ये जरूर कहा जा, कहा जा सकता है कि ये महिलाओं के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है।
हम्म।
ये नहीं, हिंदुओं ने अपनी और जो रीति रिवाजें, पहले सती प्रथा भी चल रही थी, बहुत सारी चीजें चल रही।
हम्म।
जब ये संविधान सभा में आया तो हिंदू, हिंदू लोगों ने, जैन लोगों ने, सिख लोगों ने इनको इम्प्लीमेंट किया और इसको माना। और लेकिन जब ये सारी चीजें सबके लिए आ रही हैं, अभी तो क्या उत्तराखंड में चीजें आई हैं, ठीक है, ड्राफ्ट तो केंद्र सरकार का था, अब यही इसी तरह राजस्थान में आने वाला है, ठीक है, जो और BJP के मैनिफेस्टो में ये रहा है, चाहे वो धारा 370 हो और चाहे UCC हो, ये इनके स्टार्टिंग से, जनसंघ के टाइम से वो चीजें रही है मैनिफेस्टो में, तो उनको वो पुट कर रहे हैं उसको।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म। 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 डेफिनेटली सर। हम्म हम्म। हम्म। ठीक है, संजय मिश्रा जी आपके पास आते हुए, और जरा आपका टेक मुझे इसको लेकर समझाइए इस विरोधाभास के बीच, और उसके बाद चारू मैं आपके पास आऊंगी, हाजी नाजिम आपके पास भी आऊंगी।
आ, लेकिन लेकिन संजय मिश्रा जी आ, तमाम जो इसमें पॉइंटर्स शामिल हैं वो सबके सामने हैं। ये भी क्लियर है कि जो UCC का ड्राफ्ट है विधेयक के तौर पर पेश हुआ, वो कहां से कहां को रिफ्लेक्ट कर रहा है? क्या वो केंद्र के उस UCC ड्राफ्ट को रिफ्लेक्ट कर रहा है जिसकी तैयारी में है? दूसरी तरफ ये क्यों कहा जा रहा है कि सिर्फ ये आठ फीसद को टारगेट कर रहा है, जबकि हम सब जानते हैं कि इसमें हिंदू मैरिज एक्ट पर भी असर पड़ेगा, इसमें क्रिश्चियन कम्युनिटी हो, ईसाई कम्युनिटी हो, या फिर सिख हो, या फिर मुसलमान क्यों ना हो, इसमें सबका जिक्र है और इसीलिए इसका नाम Uniform Civil Code है। एक देश एक कानून की पहल में दिक्कत किसको है?
पूर्णिमा जी देखिए, बहुत सारी चीजें आपने शुरुआत में कही हैं UCC को लेकर, और मैं समझता हूं कि यदि मैं उस पर ही सिर्फ बात करूं जो आपने सवाल उठाया कि UCC क्या भारतीय जनता पार्टी की राजनीति को लेकर के एक ऐसा रणनीति, मतलब चुनाव को देखते हुए कोई रणनीति का काम करेगा, बिल्कुल मैं सहमत हूं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी जितने भी बिल लेकर के आई और वो बिल किस स्टाइल में आया है तो मैं आपके सामने में रखना चाहता हूं कि ना वाले ना कहे, ना वाले ना कहे, हाँ वाले हाँ कहे, हाँ वाले हाँ कहे, हाँ वाले जीत गए, हाँ वाले जीत गए, बिल पास हुआ, बिल पास हुआ, बिल पास हुआ, बस हो गया, बिल पास हो गया।
हम्म। हम्म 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 ठीक है। हम्म। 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 हम्म।
कितने लोगों ने हाँ कहा और कितने लोगों ने ना कहा, इसे सदन में कभी मैंने नहीं सुना कि
हम्म। हम्म।
ये एक तरीका
काउंटिंग हुई
हम्म।
है जिसका मजाक नहीं उड़ाना चाहिए।
भारतीय जनता पार्टी की इस सरकार में।
हम्म। हम्म।
बस सिर्फ स्टाइल यही रहा है, ना वाले ना कहे, हाँ वाले हाँ कहे, हाँ वाले पास हुआ, पास हुआ, पास हुआ।
नहीं तो तो आप कह रहे हैं, आप ये कह रहे हैं संजय मिश्रा जी BJP जो है अपने बिल घर ले गई।
अब आता हूं मैं आपके UCC पे।
चारू प्रज्ञा जी, हाँ वाले हाँ, ना वाले ना कहते हो अपने घर ले गए आप सारे के सारे बिल,
अब नहीं, नहीं, एक मिनट,
हम्म।
नहीं, नहीं, रुक जाइए, रुक,
आपने अपने लिए उसको लागू कर लिया, देश के लिए आपने कुछ नहीं किया।
संजय
मतलब मजाक
रुक जाइए, रुक जाइए
जी, अगर
उड़ाने की भी
पूर्णिमा,
आप,
सरहद है मिश्रा जी, मिश्रा जी
पूर्णिमा जी रुक जाइए,
मैं बोल सकती हूँ प्लीज?
मजाक उड़ाने की भी। और आप किसका मजाक उड़ा रहे हैं? लोकतंत्र के उस मंदिर का जहां पर इस देश के लिए नीति और दिशा तय होती है,
आ रहा हूं, आ रहा हूं, आ रहा हूं
जी बिल्कुल,
वहां पर
पूर्णिमा जी,
आज
नहीं, मैं,
वो
वक्त
मैं
लोग
हम बैठ कर
दीजिए,
बैठे हैं।
बोल सकती हूँ पूर्णिमा जी?
संविधान का बात कर रहे हैं।
चारू जवाब दीजिएगा, एक सेकंड में बस आपके पास आऊंगी।
पूर्णिमा जी वक्त दीजिएगा या नहीं?
और मिश्रा जी जरा मुझे आप सुनिए, यहां पर वो लोग बैठे हैं जिनको 140 करोड़ की जनता ने चुनकर बैठा है, जिनको जिन्होंने इन जनता ने उनको भेजा है संसद में कि जाइए हमारे देश के लिए आप कानून निर्धारित कीजिए और हमारे देश को प्रगति की दिशा पर आप आगे बढ़ाइए।
नहीं, नहीं, आप वक्त दी, आपको वक्त दे।
आप उसका मजाक उड़ा रहे हैं सर।
और इसके पहले की सरकार में किसने चुना था? जब मनमोहन सिंह की सरकार थी सत्ता में, तो क्या जनता ने चुना था या BJP ने चुन के भेजा था?
जनता ने सुना, सुनिए मिश्रा जी, जनता ने चुना और जनता ने सिंहासन खाली भी करवाया, उसी
जिस जिस तरह के शब्दों का प्रयोग BJP ने किया है,
सर ये
जनता ने
जिस तरह के
UCC कोई नई
करवाया।
शब्दों का प्रयोग BJP ने मनमोहन सिंह के लिए किया है, किसने
मुद्दा थोड़ी है, आपके पहले वाले सरकार आप नहीं
मतलब आपको अगर
चुना था मनमोहन
आते।
आपको अगर विरोध करना है तो किसी भी तरीके से कीजिएगा सर, लेकिन कम से कम लोकतांत्रिक व्यवस्था का मजाक उड़ा के नहीं।
सिंह को? आप सुनिए, आपको पूर्णिमा जी, आपको, आपको वक्त देना है, आपको वक्त देना है, आप
नहीं मिश्रा जी, चारू
मैं,
वक्त दीजिए।
जवाब
मैं बोल सकती
मैं
दीजिएगा सर।
हूँ?
अपनी बात रखूंगा, अपने हिसाब से बात रखूंगा।
देखिए, हमको ये समझ में आ रहा है मिश्रा जी की
मैं जो कहना चाह रहा हूं आप उस
सर
बातों से पूर्णिमा जी, अगर
बात को मेरे बात में आने दीजिए।
तरीके से बात रखिए, अपने हिसाब से नहीं।
इनको जनता की परवाह होती
आपने
आप नेशनल
और जनता
एक लाइन बात
मीडिया में बोल रहे हैं तो
की
हुआ नहीं, आपने बीच में रोक
तरीके से
आवाज की
दिया।
हमारी
परवाह होती तो शायद ये मेहनत करते, अपने मुद्दे क्लियर रखते और शायद दो चार इनकी सीटें ज्यादा आ जाती।
मेरा
आज की तारीख में आप जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी जनता के हित में, जनता की इच्छाओं के अनुसार निर्णय लेती है, वो चाहे पार्लियामेंट में हो, वो चाहे असेंबली में हो।
क्या मतलब बनता है?
और Uniform Civil Code के बारे में आप जिस तरीके से भ्रम फैलाते हैं, पहले तो मुझे वो सुनकर ही दुख होता है। आप बेसिक चीजों पर बात करिए ना।
अरे UCC इतनी अच्छी है, आप केंद्र सरकार क्यों नहीं पास कर रही है?
लड़की, एक मिनट, अब आपके बीच में मैं बोली नहीं पूर्णिमा जी, प्लीज मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी, मैं किसी के बीच में नहीं बोली हूँ, मुझे अपनी बात पूरी करने दी जाए और उसके बाद ये बीच में बोले।
यदि UCC इतनी अच्छी है, सेंट्रल गवर्नमेंट क्यों नहीं पास कर रही है भाई? नहीं नहीं, आप ये बताइए, आपके लिए उत्तर प्रदेश में गाय माँ है, गोवा में क्या हो जाती है वो गाय?
देखिए, आपके साथ नेहा जी बैठी हैं, ने-, नेहा जी अधिवक्ता हैं।
आप वोट की राजनीति करिएगा और देश को भ्रम में डालिएगा।
संजय जी चिल्लाइए मत, क्योंकि मैं चिल्लम चिल्ली की डिबेट्स करती नहीं हूँ।
आप वोट के लिए आप कुछ भी करिएगा, भारतीय जनता
आप
संजय मिश्रा जी,
पार्टी वोट के लिए इतनी नीचे गिर जाएगी।
आप तो कुछ भी नहीं करते, आप तो कुछ भी नहीं करते।
आपकी गौ उत्तर प्रदेश में गाय आपकी माँ है और गोवा में वो गाय क्या हो जाती है BJP के लिए बताइए? मणिपुर में वो गाय का क्या सम्मान है आपके नजर में बताइए?
अरे ये ये I don't know why can you not stick to the subject.
संजय मिश्रा जी, ये बहुत ही गंभीर मुद्दा है, इसको स्थिरता से आप ध्यान से सुनिए और जवाब भी
Rhetorics पे यहाँ पर आप कविताएं मत पढ़िए। हाँ, और
कविताएं नहीं
बहुत कायदे से
एक
पढ़ रहा हूं
दीजिए।
चीज मैं पूर्णिमा जी,
मैं, BJP को
आप जिस
अगर आप इनका
बेनकाब
तरीके से बात
फेडर
कर रहा हूं,
कर रहे हो वो
डाउन करें,
मैं BJP को बेनाम
बहुत ही गलत एक तरीका दे रहा है।
मैं, मैं ऐसे डिबेट कर ही नहीं सकती।
ठीक है
आप इनका
ना वाले ना बोले,
नेहा, ठीक है,
फेडर डाउन करिए,
हाँ वाले हाँ बोले,
ठीक है,
मेरे को बहुत
ये क्या तरीका है आपका
ठीक है नेहा,
महत्वपूर्ण
बात करने
ठीक है नेहा, कोई
बातें बोलनी है।
का?
बात नहीं, उसको लेकर फिर और चर्चा करेंगे तो समय जाएगा।
क्या मैं बोल सकती हूँ प्लीज? क्या मैं बात खत्म कर सकती हूँ अपनी?
मिश्रा जी प्लीज रुकिएगा और चारू को अपनी बात पूरी करने दीजिए।
देखिए, जब पुरुष चिल्ला चिल्ला के यूनिफॉर्म सिविल कोड के खिलाफ आवाज उठाते हैं ना पूर्णिमा जी,
नहीं नहीं, आपने मेरे मेरा बात,
हम्म
सबसे पहले तो मैं यही कहती हूँ कि वो पुरुष है इसलिए इतना चिल्ला रहे हैं, क्योंकि उनके ऊपर बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता जब कोर्ट तक ये कह देता है कि 12 साल के बच्चे की शादी आज लीगल है, उसको पढ़ने लिखने के लिए 18 साल तक का
हम्म
अरे सुप्रीम कोर्ट ने और कुछ भी कहा है चंडीगढ़ को लेकर के, मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी ने कहा है
समय नहीं दिया जाता। अडॉप्शन के केस में जिस तरीके से हमारा देश अब तक स्ट्रगल
मिश्रा जी
सुप्रीम
कर रहा था,
लड़ने की कोई
के शासन काल में
हम उसको साफ करने की
बात नहीं है सर, रुक जाइए, बात
इसको कर दिया,
कोशिश कर रहे हैं।
सुन लीजिए, पहले बात सुन
आपको उस पर गौर नहीं करना
किसी लिव इन
लीजिए सर।
चाहिए।
रिलेशनशिप में, अब बदलती दुनिया है, किसी रिलेशनशिप में, लिव इन रिलेशनशिप में अगर एक बच्चे का जन्म होता है, उस बच्चे के हक होते हैं, उस हक को पहचानने का काम कौन करेगा?
सुप्रीम कोर्ट ने मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी कहा है,
हमारा कानून करेगा कि नहीं करेगा? और मिश्रा जी ऐसे बात कर रहे हैं जो 70 साल पहले
मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी का बचाव कौन करेगा?
हम्म आ रही हम्म
सही था, क्या वो आज सही है? पहले तो आप दहेज की प्रथा को, सती की प्रथा को, सबको सही माना मानते होंगे आप लोग। देखिए, सच्चाई ये है कि आज जो आवाज उठा रहे हैं वो समाज के खिलाफ है, महिलाओं के खिलाफ है, और ये बात मैं डंके की चोट पे 1000 बार कह सकती हूँ। और अगर आपको लगता है कि 80,000 लोगों के साथ सहमति बनाकर आगे चलने के बाद भी जो Uniform Civil Code पेश किया गया है उसमें कमियां हैं, तो मुझे लगता नहीं आपने पढ़ा है।
हम्म
क्योंकि अगर आपकी बेटी होगी, आप चाहेंगे कि बचपन में उसकी शादी हो जाए? और अगर आपकी बेटी होगी तो क्या आप भेदभाव करेंगे जब अपने परिवार की धन दौलत और प्रॉपर्टीज का बंटवारा करने का समय आए? आप चाहेंगे? क्या आप चाहेंगे डिवोर्स के बाद उसको अपने बच्चे के ऊपर ही हक ना बचे?
हमारी कुछ बहनें दिल्ली में बैठी थी, हमारी कुछ बहनें दिल्ली में
क्या आप
नहीं नहीं,
बैठी थी, उस वक्त BJP कहाँ
चाहेंगे उन बच्चियों?
उसके अलावा पहले
चली गई थी?
अब
उसमें
मुस्लिम औरतों
अब अब
BJP के सांसद
को
अब आखिरी
सर
एडॉप्शन का
बात,
का बड़ा रोल
सबकी,
अब
राइट नहीं था,
था।
संजय
आखिरी बात
ये ये
मिश्रा जी,
पूर्णिमा जी,
एडॉप्शन का
घड़ियाली
संजय मिश्रा जी,
ये
राइट
आंसू मत
विपक्ष
नहीं था, तो पहले
दिखाइए,
वो लोग हैं,
होता
ये आपका
ये
क्या था?
मिश्रा जी
विपक्ष
ढकोसला है अपना वोट
ऐसा सुनिए, ऐसा
वो लोग हैं जो ट्रिपल
को लेकर के देश को
नहीं है, सब
तलाक के खिलाफ
गुमराह करने का,
जगह की
भी खड़े हुए हैं,
और बी, और BJP का किसी से कोई लेना देना नहीं है।
परिस्थितियां और स्थितियां एक जैसी नहीं होती है। बहुत अच्छी बात है सर कि आप अपने घर में प्रोग्रेसिव माइंडसेट रखते हैं, आप बराबरी का अधिकार देते हैं और उसके लिए आप तालियों के हकदार हैं, सलाम है आपको। लेकिन हर जगह स्थितियां परिस्थितियां एक जैसी होती नहीं है और इसीलिए कानून की जरूरत होती है कि भाई जो नहीं मान रहा उसका, उसके
पर सब लोग नहीं देते, पर सब लोग नहीं देते। क्या हलाला सही है? नहीं, क्या हलाला सही है?
पूर्णिमा जी, पूर्णिमा जी, पूर्णिमा जी, पूर्णिमा
लिए वो कानून लाना पड़ेगा।
मैं आपसे सीधा सवाल पूछती हूँ, क्या हलाला सही है?
जी, इजाजत है मुझे कुछ बोलने का?
क्या हलाला सही है?
मैं अपनी बात रख सकता हूँ?
क्या उसको हटा नहीं देना चाहिए? कानूनी तौर से हलाला को हटा नहीं देना चाहिए?
ठीक है चारू, मैं इसी सवाल को अलग तरीके से मिश्रा जी से पूछ लेती हूं।
आप किस मुंह से बोल पा रहे हैं आप उसके खिलाफ नहीं है?
मिश्रा जी ये बताइए कि Uniform Civil Code में सबसे ज्यादा दिक्कत आपको क्या हलाला और, हलाला और इद्दत पर रोक से है?
पूर्णिमा जी,
सबसे ज्यादा समस्या उससे है?
पूर्णिमा जी, मेरा कहना यह है कि यदि UCC देश के लिए जरूरी है, मैं ये भी कहता हूं कि ये BJP का माइंड नहीं है, ऑलरेडी संविधान में अनुच्छेद 44 इसकी जगह देता है।
जी।
नेहरू के टाइम से संविधान में यह जगह है, लेकिन उस वक्त के लोगों ने देश को बनाने पे फोकस किया, वोट की राजनीति नहीं किया।
जी।
मेरा एक सवाल और गंभीर सवाल है, यदि इतना जरूरी है तो।
अरे सर, अब आपको देश भी बनता हुआ नहीं दिख रहा, आपको हर किसी में वोट की राजनीति दिख रही है। कौशिक जी प्लीज इसमें ऐड ऑन करिए, मुझे मुझे ये समझाइए इसकी वाकई में क्या सबसे ज्यादा विरोध?
अरे आप, आप बात ही नहीं आने दे रही है, पता नहीं आपको क्या दिक्कत हो रहा है। पूर्णिमा जी, आपको इस सच्चाई से दिक्कत क्या है, ये समझ में नहीं आ रहा है।
बोलिए सर, बोलिए बोलिए सर, बोलिए बोलिए।
आप BJP का पक्ष क्यों लेना चाहती है, ये बताइए ना।
BJP का पक्ष रखने के लिए हैं चारू जी, कांग्रेस का पक्ष रखने के लिए संजय मिश्रा जी हैं, आप भी हैं, क्या दिक्कत है सर उसमें?
आप उनको बोलने दीजिए। मैं आपसे, मैं आपसे, मैं आपसे, मैं आपसे हाथ जोड़ के आग्रह कर रहा हूं, मेरा बात आ जाने दीजिए।
रख रहे हैं ना आप कांग्रेस का पक्ष? हाँ
मैं स्टूडियो में नहीं हूं, बाहर हूं, मेरी बात आ जाने दीजिए, फिर आपको जितना बोलना है, जितना कोसना है मुझे कोस लीजिएगा।
बोलिए सर, जल्दी बोलिए सर, बोलिए सर। आपके साथ रोज डिबेट करनी है, क्या करूंगी आपको कोस के सर?
मैं ये कह रहा हूं, नहीं सुनिए तो सही, आप मेरी बहन है, छोड़िए ना उस बात को, मैं तो BJP के लिए बोल रहा हूँ।
चलिए हाँ बोलिए, हाँ बोलिए बोलिए।
मेरा ये कहना है, मेरा ये कहना है कि यदि आपके लिए UCC बहुत जरूरी है तो सेंट्रल गवर्नमेंट क्यों नहीं पास कर रही है, पूरे देश के लिए क्यों नहीं लागू कर रही है?
हम्म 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 ठीक है,
पहला सवाल। दूसरा मेरा सवाल ये है कि आपने गाय पे राजनीति की, गाय आपके लिए उत्तर प्रदेश में माँ है, तो फिर गोवा में वही गाय आपके लिए क्या है ये बताइए।
हम्म
मणिपुर में वो गाय आपके लिए क्या? मैं सवाल पूछ रहा हूं, इनके, इनके दोहरे चरित्र को उजागर कर रहा हूं BJP का।
एक मिनट, वो तो रिलीजियस मान्यता है ना।
तीसरी बात, यदि महिलाओं का सम्मान इतना ही है BJP में, तो मैं पूछना चाहता हूं कि जो महिलाएं खिलाड़ी हमारी यहाँ बैठी थी दिल्ली में,
नहीं, अगर हिंदुओं को गाय नहीं खानी है तो नॉर्थ ईस्ट में जाके तो हम ये सब बातें नहीं बोलते ना। आप तुलना
चलिए को, कोई बात नहीं।
उनका गलती क्या था, उनका
किससे कर रहे हैं?
चारू,
दोष क्या था?
आप एक,
मैं तो
चारू मेरी बात सुनिए।
आप एक
साफ साफ पूछ रहा हूँ सवाल,
मिश्रा जी, मिश्रा
बच्चे की
इसमें एक
जी एक सेकंड समझिए
तुलना एक
सवाल पलट के BJP
इसको।
गाय से कर रहे हैं?
के प्रवक्ता से पूछ लीजिए आप,
मैंने मैंने कोशिश की आप सबका पक्ष जानने की, लेकिन लेकिन अब से थोड़ी देर पहले चारू आपको रोकूंगी, चारू आपको रोकूंगी क्योंकि इसको
नहीं, आप एक, आप एक बच्चे की तुलना गाय से कर रहे हैं, एक पशु से कर रहे हैं।
ऐसा चलेगा नहीं।
लेकर देखिए विरोध विरोध में बयान आ रहे हैं, UCC के विरोध में कई तर्क दिए जा रहे हैं। अब से थोड़ी देर पहले उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत जी से मैंने बात की थी इसको लेकर, उनका इस पर क्या टेक है, क्या उन्होंने कहा इसको पूरे पूरी बात को लेकर, UCC को लेकर क्या वो संदेश सरकार तक पहुंचाना चाहते हैं, डिटेल में एक बार उसको देख लेते। बहुत बहुत स्वागत करती हूं हरीश रावत जी आपका भारत 24 पर।
Thank you जी।
पहला सवाल हरीश रावत जी इसी के साथ करना चाहूंगी कि क्या आपको भी ये लगता है कि पूरे देश के सामने एक बड़ी नजीर के तौर पर उत्तराखंड राज्य बनकर उभर रहा है, UCC को लेकर चर्चा हो रही है और सरकार उसको जल्द लागू भी कर देगी कानून का रूप लेने के साथ ही?
देखिए, UCC को हमको समझना पड़ेगा, इसका नाम ही Uniform Civil Code है और हमारे संविधान के directive principle of state policy में ये बात कही गई है कि एक आदर्श स्थिति होगी जब देश के अंदर एक ही नागरिक संहिता होगी और उसको बनाने के लिए केंद्र सरकार से कहा गया है कि आप सहमति पैदा करें।
हम्म।
अब केंद्र सरकार इस दिशा में बढ़ी, उसने लॉ कमीशन से सिर्फ सुझाव मांगे, लॉ कमीशन ने उनको सलाह दी कि अभी ये संभव नहीं है और उन्होंने बहुत सारी ऐसे पॉइंट रेज किए जिसके कारण इसके लिए उन्होंने कहा कि उपयुक्त समय नहीं है।
हम्म।
केंद्र सर, क्योंकि भाजपा के अपने पुराने एजेंडे में, जनसंघ के दिनों के एजेंडे में ये सम्मिलित था, इसके आधार पर वोट मांगते रहे थे, तो केंद्र सरकार ने टोकनिज्म का सहारा लेने के लिए, एक प्रतीकात्मकता का सहारा लेने के लिए उत्तराखंड को छांटा, इस छोटे से राज्य को छांटा और यहाँ के मुख्यमंत्री भी सहर्ष इस बात के लिए तैयार हो गए और उन्होंने एक कमेटी का गठन कर दिया। उसका, उसकी ड्राफ्ट रिपोर्ट आई है और ड्राफ्ट रिपोर्ट के आधार पर आप तो विधेयक पेश हो गया सदन के अंदर। तो इसमें हमारा मानना यह है कि आप Uniform Civil Code एक राज्य का अलग नहीं हो सकता, टुकड़ा टुकड़ा कोड नहीं हो सकता है।
हम्म।
ये Uniform Civil Code है तो ये सारे देश के लिए एक होना चाहिए था।
हम्म।
इसमें केंद्र सरकार को पहल करनी चाहिए थी।
हम्म।
इससे कई तरीके की विसंगतियां खड़ी हो जाएंगी।
हम्म।
और एक नम, नंबर दो, इसके इसकी आड़ लेकर के मान लिया जिस तरीके से आज उत्तराखंड ने UCC का विधेयक पेश कर दिया और कल पारित भी हो जाएगा क्योंकि उनके पास बहुमत है, तो यदि कल कोई और राज्य भी इसी तरीके का कानून लेके आता है और वहाँ की दो तीन कम्युनिटीज में से किसी एक कम्युनिटी को अपना वोट बैंक बनाने के लिए वो आ, उनको संरक्षण देता है और दूसरे कम्युनिटी के हितों पर चोट करता है, तो इससे उस राज्य के अंदर अशांति पैदा होगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं एक उदाहरण आपको बता कहना चाहता हूँ।
नहीं, लेकिन हरीश रावत जी, आपको ऐसा क्यों लगता है कि आठ फीसदी आबादी पर हमला कर रही है इस वक्त उत्तराखंड की सरकार?
मणिपुर में इस समय नहीं, मैं एक एक सेकंड, नहीं, मैं एक एक सेकंड, आप इसको इस तरीके से समझने की कोशिश करिए कि मणिपुर के अंदर मैतेई और कुकीज़ के बीच में इस समय बड़ा भारी क्लैश है जो पूरे देश को देश के चिंता का कारण बना हुआ है।
हम्म। हम्म।
कल मैतेई डोमिनेटेड गवर्नमेंट कुकीज़ के पर्सनल लॉज में कुछ इन ट्रेडिशंस में इंटरफेयर करने के लिए कोई कानून बना देती है और कहती है हम तो Uniform Civil Code ले आए हैं, जो मैतेई का है वही कुकीज़ का भी होना चाहिए, या कहीं और इस तरीके की स्थितियां आती हैं, तमिलनाडु में आती हैं, कहीं और आती हैं, क्योंकि वहाँ भी समाज के अंदर, यहाँ तक कि हिंदू समाज के अंदर ही विरोधाभासपूर्ण प्रथाएं हैं, तो उन प्रथाओं में एक प्रथा को संरक्षण देने के लिए, एक की प्रथा को संरक्षण देने के लिए यदि दूसरे को, दूसरे के ऊपर उसका असर पड़ता है तो ये देश के अंदर जगह जगह कई तरीके के विभ्रम पैदा करेगा, कई तरीके की दिक्कतें खड़ी होंगी।
हम्म। हम्म।
इसलिए यदि आप गंभीर हैं, केंद्र सरकार गंभीर है, तो वो जो है सेंट्रल लॉ लेकर के आए इसके विषय में और सेंट्रल लॉ को लागू करे।
हम्म।
उनको किस बात की चिंता है, किस बात की चिंता है?
हम्म। हम्म। हम्म।
और एक राज्य को, अब राज्य की स्थिति यह है, हमारे दो तीन कंसर्न हैं। पहला कंसर्न तो हमारा यह है कि ये केवल हमारे राज्य के सीमा में लागू होगा, हमारे नागरिक जो बाहर हैं या बाहर जाएंगे वो, वो इस कानून से गवर्न होंगे या दूसरे कानूनों से गवर्न होंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
कल हमारे कई नागरिक राज्य के जो है, जो मूल निवासी हैं वो बाहर हैं और वहाँ मान लिया वो किसी, किसी कोई एक्ट कर रहे हैं और कल वो राज्य में आते हैं उत्तराखंड के अंदर, उत्तराखंड में हमने उसको अपराध की श्रेणी में डाल दिया, जैसे लिव इन रिलेशनशिप का मामला है, कोई व्यक्ति दिल्ली के अंदर कोई उत्तराखंड का नागरिक लिव इन रिलेशनशिप में है और वो किसी शादी ब्याह के लिए उत्तराखंड में आता है अपने रिश्तेदार के वहाँ, और तो वो यहाँ आते ही रजिस्ट्रेशन तो करवाए करवाएगा नहीं, और तो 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 उस वो नहीं, उसकी कोई शिकायत, उसका शिकायत कर दे कोई तो वो ऑफेंस माना जाए, वो ऑफेंस, वो ऑफेंस माना, वो ऑफेंस माना जाएगा, वो ऑफेंस माना जाएगा।
हम्म। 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 नहीं हरीश रावत जी, मैं आपके कंसर्न समझ रही हूँ और ये ये कंसर्न्स दो पहलुओं पर आके जाने चाहिए सर, बिल्कुल मैं अग्री करती हूँ आपकी बात से, लेकिन स्टेट की जो स्थितियां होती हैं हरीश रावत जी, इसको समझ, समझना और समझाना दोनों चीजें पड़ेंगी। जी। हम्म। हम्म।
तो इसलिए दूसरी चिंता हमारी इस बात की है कि इससे कई विरोधाभासपूर्ण स्थितियां पैदा हो जाएंगी। इसलिए क्योंकि ये दूरगामी असर रखने वाला कानून होगा, तो इसलिए हम चाहते थे कि इसको पढ़ने दिया जाए, पर्याप्त समय दिया जाए और पर्याप्त समय के बाद जो है तब इसका पारण हो जाए और अच्छी बातें जो होंगी हम भी सपोर्ट कर देंगे।
हम्म। हम्म। नहीं, लेकिन हरीश रावत जी, आज तो उसकी कॉपी भी दे दी गई, ड्राफ्ट को पढ़ने के लिए समय भी दे दिया गया, लेकिन उसके बाद विधायक हो हल्ला करते हुए विधानसभा में नजर आए।
लेकिन नहीं, आज आ, आप रात नहीं नहीं रात को रात को आप नहीं दे रहे हैं, आप सुबह दे रहे हैं, विधेयक पेश करने के बाद जो है उसको डाल रहे हैं लोगों के मोबाइल में और कह रहे हैं तत्काल इस पर बात करो।
हम्म। हम्म।
जो सात आठ सौ पृष्ठों की रिपोर्ट बताई जा रही है, दो सौ तिरपन पृष्ठों का जिसका विधेयक है, तो उस विधेयक पर क्या ऑटोमेटिकली को, कोई ऐसे दिव्य चक्षु हैं लोगों के कि उसमें अपने आर्गुमेंट बना लेंगे?
हम्म। नहीं, लेकिन उसको उसको बिना पढ़े सर, बिना पढ़े उसको मैं ये मानती हूँ कि चलिए 700-800 पन्नों का ये पूरा का पूरा ड्राफ्ट है, इसको पढ़ने के लिए पर्याप्त समय आपको नहीं मिला और आपके जो कंसर्न्स है मैं उनको भी समझती हूँ और इसके साथ साथ मैं ये भी समझती हूँ कि हर एक राज्य की अपनी अपनी परिस्थितियां हैं, लेकिन उसके बावजूद पूरा ना पढ़ने के बावजूद सरकार पर हमलावर हो जाना, ये कहना कि आठ फीसदी को टारगेट करने वाली सरकार ये है जिसको लेकर UCC लेकर आ रही है, आप ये भी कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं इसको इसको पारित कराने के लिए उत्सुक नजर आ रही है, नियमों का पालन नहीं किया जा रहा है, ये सब तो आपने पहले से ही अटैक कर दिया सरकार पर।
देखिए देखिए दे, देखिए आपने आ, आपने नहीं इसलिए करना पड़ा किया क्योंकि जो बातें बाहर छन करके आ रही हैं, अखबारों में आ रही हैं और इधर उधर उनके नेतागणों के बयानों में आ रही हैं, उनके आधार पर हमने ये बातें कही हैं।
हम्म।